हलो मैं डॉक्टर बीपे सिंग मैं सीनियर कंसर्टेंट और हेड़ ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ यूरालोजी और किड्मियस ट्रांस्प्रांट हूं बत्रा हॉस्पटल में और मैं इस हॉस्पटल में लास्ट बाइस साथ से काम कर रहा हूँ जहां तक प्रॉस्टेट डिसीज का सवाल है आदमियों में प्रॉस्टेट डिसीज मेंली दो ताहकी होती है एक बिनाइन अलाज्मेंट और एक प्रॉस्टेट कैंसर ये दोनों बिमारियां एक जैसे सिंटम शुरू में दे सकती हैं और पचास साल से ज़्यादा उमर के मेल् जहां तक बिनाइन अलाज्मेंट का सवाल है वो पचास साल की उमर से स्टाट होके नभे साल की उमर तक किसी भी मेल में हो सकता है और ये फैमिली में भी रन कर सकता है और इसके में जो लक्शन या सिंटम होते हैं यूरीन में रुखावट यूरीन का बार-बार आना यूर किड्नी फेल हो जाना है बिनाइन अलाजमेंट के डाइगनोस के लिए मेंली हम तीन टेस्ट करते हैं पहरा टेस्ट है क्लिनिकल एग्जामिनेशन जिसमें रेक्टल एग्जामिनेशन दूसरा टेस्ट एक अंट्रासौंट और तीसरा एक PSA टेस्ट मेंडिटरी है जो कि कैंसर के पेशेंट को डाइगनोस करने के लिए कि इस बिमारी का जो बिनाइन अलाजमेंट है उसका में इलाज दूर्बीन द्वारा हो जाता है और दूर्बीन से मेंली फ्रॉस्टेट का जो पार्ट एनलाज होता है तो उसको हटा दिया जाता है ये दूर्बीन यूरिन के रास्ते से डाल कर हमारे पास तरह तरह के एनरजी मेतट हैं जिससे हम फ्रॉस्टेट को रिमूव कर सकते हैं समयने पार की बात यह है कि बिनाइन अलाजमेंट में हम पूरा प्रॉस्टेट नहीं निकालते हैं सिर्फ प्रॉस्टेट का वह भाग जो पशाड के रस्ते में रुकावट कर रहा है उसको रिमूव किया जाता है बिनाइन अलाजमेंट में काटने के लिए जो Various energy sources हम use करते हैं वो या तो electric source हो सकता है जिसे हम QR भी कहते हैं या laser हो सकता है तरह तरह के laser available है इसके लिए successful है यहां बता देना चाहूँगा कि सारे जो prostate enlargement के patient हैं उन में operation की जरूद नहीं पड़ती है हमारी clinical practice में करीब 90% patient को medical management करका जाता है इन मेंसे कुछ ही patient होते हैं जो 10% से 20% है जिनको operation जिजरूद पड़ती है बट medical management start करें का मतलब है वो patient हमारे पास continuous timely follow पे रखते हैं और अगर कोई failure होता है medical treatment का तो उन्हें surgical treatment advice किया जाता है जहां तक prostate cancer का सवाल है prostate cancer coincidence is on the rise in our country for reasons of environmental pollution our population is aging we have got more number of patients in elderly age group और कुछ cases में यह prostate cancer families में भी रान करता है जहां तक इसके symptoms का सवाल है जैसे पहले आपको बताया कि prostate cancer के symptoms शुरू में कुछ बहीं नहीं होते हैं तो एक clinical examination जिसमें प्रेक्टल examination हम करते हैं prostate को feel करने के लिए clinically followed by blood test PSA अगर PSA का level high है roughly 4 से जादा तो उन cases को detail further investigation करते हैं कि उनको infection तो नहीं है अगर infection नहीं है तो उनको बाइपसी जिलोत है तो बाइपसी की जाती है prostate cancer को diagnose करने के लिए कुछ स्पेशल तरह की MRI test किये जाते हैं prostate cancer को localize करने के लिए भी जिनकी quality day-by-day अब improve हो रही है बड़ अल्टिमेटली लिटमस टेस्ट जो prostate cancer को diagnose करता है वो बाइपसी है जो की ultrasound की जाती है जहां तक इस बीमारी के treatment का सवाल है इस बीमारी के treatment से पहले हमें staging करना पढ़ता है prostate cancer क मेंली दो तरह की prostate cancer हो सकते हैं एक जो prostate के अंदर है और जो prostate से बाठ रहे हैं जो मरी इनिशन स्टेज में आते हैं जहांपर के prostate cancer prostate के अंदर है उसके लिए हमारे पास दो modality of treatment है एक है surgical removal of the prostate complete and joining back to passage और दूसरा है radiation therapy क्यां patients जिनमें disease initial stage में होती है जो जादा जीने की उमीद रखते हैं इनको associated illness नहीं होती उसमें हम surgical treatment prefer करते हैं और ऐसे patient generally दस से पंदरह साल से बीस साल से उपर survive करते हैं जाद तरह से patient radiation therapy भी एक तरीका है इस क्रूप के patient को treat करने का इसमें मेली जो जादा advanced stage की विमारी है नुकर या patient जो unfit है उनको radiation advice करते हैं थोड़ा और लैप है surgical treatment और radiation therapy में यह आपका treating doctor decision लेता है कि आपके लिए क्या best method है for localized prostate cancer जहां तक prostate cancer जो फैला हुआ उसका सवाल है उसके लिए जो mainstay of treatment है शुरू में hormonal होता है इसका ही होता है कि जो male hormone है body के अंदर उसको हम शरीर से अटा दे इसको अटाने के लिए या तो medical treatment का इस्तिमाल कर सकते हैं injections का या हम patient के दोनों testis को remove कर लेते हैं यह advanced stages का treatment हुआ यह जो hormone treatment है शुरू में काफी effective रहता है बहुत सारे मरीज कुछी सालों में कुछी महीनों में hormone resistant हो जाते है इस stage पे इन मरीजों के हो keyword therapy किया हो शुक्तित है अब over a period of time जो chemotherapy गेज अटाम है वो better chemotherapy गेज अटाम है जो ज्यादा effective है और दिनके side effect है थैंक्यू